उत्री इसराइल लगातर हिजबुला के हमलों से देहल रहा है एक बार फिर लेबनान से खतरना प्रोकेटों ने इसराइली बेस को दमाकों से हिला डाला इसराइली रमक डैविट एर बेस पर हिजबुला ने भारी रोकेटों से हवाई हमलों की बोच्छार की लडाकों ने हाइफा शेर के पूर्व में इसराइली वाईू सेना बेस पर दरजनों फदी वन और फदी टू लंबी दूरी के रोकेट अटरली गोले दागे ये पहली बार है जब हिजबुला ने इन रोकेटों का हिजबुला के खिलाफ इस्तिमाल किया है नासरिया जिले में बना बेस काई इसराइली वाईू सेना स्कौारडन और F-16 लडाकों जेट का ठिकाना है जहां से लेबनान पर हमलोकन जाम दिया जाता है समू ने अपने दावे की पुष्टी करते वे वीडियो भी शेर किया है जिसमें देखा जा सकता है कि लडाकों ने डेड़ महीने पहले ही इस इलाके की रेकी की थी अपने एडवांस ड्रोन की मदद से लडाकों ने इलाके का वीडियो बना कर विमानों की 33 उनिश्चित की थी हिजबुल्ला का हूप और ड्रोन पहले भी रमत डैविट एरवेस के उपर से उडान भर चुका था जहां इसने बेस के बारे में महत्रपुन जानकारी रिकोर्ट की थी बताया जाता है कि रामत डैविट एरवेस जिसको एजर वीचमेन बेस भी कहा जाता है इसराइली बल इसका इस्तिमाल लेबनान और इसीरिया की और से हवाई अभियानों के लिए करते है यह उतरी लाके में एक मातर इस्राइली वायू सैना का एरवेस भी है इस बेस में 109 स्क्वाइडन F-16D बराक लड़ाकु जट को अपरेट करती है इस बेस पर 160 स्क्वाइडन और 157 स्क्वाइडन भी तेनात है जो UAV का इस्तिमाल करती है इसके अलावा इस बेस में चास क्वार्डन भी हैं जिनें शेत्री साहेता, रखरखाव और परिचालन परबंदन का काम सोपा गया है अलमयादिन की रिपोर्ट के मताबिक एयर बेस पर दागे गए रोकेट हिजबुला के अंडरग्राउंड इमाड ठिकानों से लौँच हुए थे इन लंबी दूरी के आटरली रोकेट को पहली बार इस्तिमाल में लाया गया है इन्हें इस्राइली लक्षियों पर सबसे गहरे रोकेट हमलों में से एक बताया जा रहा है फदी 1 220 mm केलिबर का रोकेट है जिसे मल्टिपल रोकेट लौँचर से लौँच किया जाता है ये इमाद 4 वीडियो में देखे गए रोकेटों में से एक है इसकी अधिक्तम सीमा भी 80 km है वहीं फदी 2 302 mm केलिबर का रोकेट है जिसे MLR से लौँच किया जाता है और ये इमाद 4 वीडियो में देखे गए रोकेटों में से एक है इस प्रोजेक्टाइल की एदिक्टन सीमा 105 किलोमेटर है हिजबुल्ला ने पिछले मईने दावा किया था कि उसके इमाद 4 बेस उन दरजनो ठिकानों में से एक है जिसका दुश्मन के किसी भी हमले पर कोई असर नहीं पड़ेगा दावा है कि हिजबुल्ला लडाकों की ओर से इतने जोरदर हमले हुए कि बड़े पेमाने पर साइरन बज़ गए इसराइली सैना ने बताया कि ये हमला उस लक्षे पर किया गया था जिसे हिजबुल्ला ने दो महिने पहले अपने एक वीडियो में दिखाया था इसराइली मीडिया की माने तो अफुला शहर समेट 74 इसराइली बस्तियों में अलर्ट साइरन बज़े इसराइली सैने कमान ने बताया कि हिजबुल्ला ने शुरुआती हमले में रमत डैविट एर बेस पर लंबी दूरी के रोकेट आटरली गोले दागे जिन में 175 किलोग्राम वजन का विस्फोटक वोरहेड भी था पिछले कुछ दिनों में इस्राइली जुदक विमानों ने लेबनान के इलाकों में परती दिन लगबग 50 हमले किये हैं इस्राइली मीडिया ने बताया कि 15 में से केवल 8 रोकेटों को हवाई सुरक्षा द्वारा रोका गया ये पहली बार है जब हिजबुला ने इस्राइली लाकों में इस शमता के रोकेट दागे हैं इस्राइली मीडिया ने संकेत दिया कि हाइफा के पास और कबजे वाले अल जलील में अन्ने शेत्रों को लगबग 100 रोकेटों से निशाना बनाया गया था ख lighthouse alongside a झायणा जादे स्थिए्टेशन से मारत के ज़र से प्यादान फास और कर में अन्ने शाया बनाया दम Alfन ना जचार जाखे हम अन्नाव शाम , बनाया ही लाणतव Campbell , जहांकर शियादा।